हेलो फ्रेंड्स मैं अबिशक जोशी एलेक्रिकल इंजिनेर इन विल्ला ग्रूप अफ कंपनीज दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे बैटरी बैंक के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा कि इंडस्ट्रीज में या जो सबस्टेशन होते हैं उनमें बैटरी बैंक का यूज हम लोग क्यों करते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपको यह भी पता चलेगा कि जब AC सिस्ट्रम यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है तो फिर इंडस्ट्रीज में या सबस्टेशन में DC सप्लाय का यूज क्यों किया जाता है यह सब इंफोर्मेशन आज आज आपको म पार्ट होता है जो जनरेशन ट्रांस्मिशन और डिस्ट्रिबूशन नेटवर्क को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है देखें सबस्टेशन बहुत टाइप्स के होते हैं पर सबस्टेशन का में काम होता है वोल्टेज को स्टेप या स्टेप डाउन करना ताकि आपके आ वापस में connect करने का काम जो body करती है उसी को substation कहा जाता है अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि substation में या किसी भी industries में हम लोग battery bank का use क्यू करते हैं तो देखें industries में या substation में जो circuit breakers होते हैं जो VCB या SF6 type के high voltage application के circuit breakers होते हैं इन सभी की जो closing coil होती है और जो tripping coil होती है ये normally DC voltage पर operate होती है जैसे हमारे industries में जो control voltage है ये 110 volt DC use किया गया है तो जब आपको 110 volt DC as a control voltage use करना है तो ये DC voltage के लिए आपको एक DC source की भी requirement पड़ेगी और वही source battery bank होता है तो पहला reason तो ये होगा कि किसी भी substation या और किसी industries में battery bank हम लोग इसलिए use करते हैं क्योंकि हमें circuit breaker को जो control voltage provide करना होता है वो DC होता है तो इसलिए हम लोग battery bank का use करते हैं तो जैसे हमारे industries में 110 volt DC supply battery bank से लिया जाता है जिसे हम लोग circuit breaker के closing coil और tripping coil को energize करने के लिए use करते हैं second point दोस्तों ये है कि बहुत सारे protective device ऐसे होते हैं जो DC supply पर work करते हैं बहुत सारे relays ऐसे होते हैं जो DC supply पर work करते हैं और ये DC supply provide करने के लिए भी आपको battery bank की requirement पड़ती है तो ना केवल आपको circuit breaker का closing और tripping mechanism है उसके लिए DC supply चीए आपको जो protective relays है उनको energize करने के लिए उनकी proper functioning के लिए भी आपको DC supply के requirement पड़ती है और ये requirement फुल्फिल करने के लिए आप battery bank का use, substation या किसी और टाइप की industries में commonly करते हैं third point दोस्तों यह आता है कि किसी भी circuit में, किसी भी control circuit में industries में interlocking की जाती है interlocking करने के लिए भी आपको DC system की requirement पड़ती है जो DCS होता है, जिसे distributed control system भी कहते हैं DCS पूरा 24 volt DC या फिर और किसी voltage DC पर ही work करता है तो जो DCS टाइप की जो चीजे होती है, जिसे distributed control system कहते हैं वो DC system पर ही work करता है, industries में आप जो interlocking करते हैं वो भी DC system के through ही work करती है तो ये भी एक reason है कि आपको battery bank की requirement पड़ेगी क्योंकि जो आपका DCS है वो भी DC पर work करता है जो interlocking आप अपने circuit में provide करेंगे उसके लिए भी आपको DC supply की requirement पड़ेगी और जिसे fulfill करने के लिए आपको battery bank का use करना पड़ेगा इसके बाद दोस्तों एक point ये भी है कि industries में feeders में जो indication lamp यूज करते हैं circuit breaker के जो panels होते हैं उनमें जो indication lamp हम लोग use करते हैं वो lamp भी DC voltage पर ही work करते हैं इसके अलावा जो alarm circuit होता है कि अगर मान लिजिए power supply पूरी cut off हो जाए तो उस case में आपका alarm generate होना चाहिए तो ये जो alarm circuit होते हैं ये भी DC पर ही work करते हैं जो emergency lighting system होता है कि कि किसी भी plant में अगर complete blackout हो जाए तो कुछ emergency lighting हमें देनी पड़ती है जो blackout condition में भी कुछ emergency spot पर आपको lighting available होनी चाहिए तो ये जो emergency lighting system है ये भी DC supply पर ही work करेगा क्योंकि आपका अगर plant में blackout हो गया है तो AC supply तो आपके पास available है नहीं ऐसे में emergency lighting के लिए भी आपको DC supply का use करना पड़ता है तो चाहिए indication lamp हो या फिर आपका alarm circuit हो या emergency lighting हो इन तीनों के लिए ही आपको DC supply के requirement है जो battery bank का use करके आप fulfill करेंगे अब दोस्तो सवाल ये आता है कि हमें DC supply का use करनी की requirement ही क्यों है हम लोग AC supply का use करके भी तो ये सारी application perform कर सकते हैं तो इसका जबाब ये है कि AC supply को आप कहीं store नहीं कर सकते DC supply को आप battery में जरूर store कर सकते हैं मान लिजी अगर power plant ही trip हो जाता है power plant में आपकी जो turbine है वो trip हो जाती है आपका पूरा power circuit isolate हो जाता है complete blackout हो जाता है तो उस case में आपके पास तो AC supply available ही नहीं पर DC supply में आपको फायदा यह है कि क्योंकि DC supply आप battery bank में store कर सकते हैं बैटरी में आप DC supply को store कर सकते हैं तो अगर AC supply आपके पास बिल्कुल भी available नहीं है पूरा power plant आपका blackout हो चुका है तो उस case में भी DC supply आपके पास available रहीगी जिसमें आपके जो indication lamp है जो emergency lighting system है यह सारी चीज़े irrespective of power plant की जो condition है कि आपका power plant चल रहा है या बंद है यह सारी essential चीज़े ऐसी है जो आपको continuously working condition में मिलेगी अगर आप AC supply यूज़ करेंगे और power plant अगर trip हो गया complete blackout हो गया तो उस case में आपको कोई option available नहीं रहेगा पर आप DC supply अगर यूज़ करते हैं तो DC supply बैटरी में store भी कर सकते हैं blackout के condition में जो emergency lighting system है, indication lamp है और भी बहुत सारी ऐसी utilities होती है जो आपको irrespective of power आपको हमेशा healthy condition में चाहिए वो सब condition आपके fulfill होती है अगर आप DC supply का use करते हैं इसके अलावा दोस्तों तीसरा reason यह है कि अगर किसी भी plant में blackout होता है तो उस case में अगर आपने AC supply यूज़ किया है तो आपके जितने indication lamp है जितने panel में indication lamp है वो सब भी off हो जाएंगे क्योंकि AC supply तो available ही नहीं है आपके plant में blackout हुआ है पर इसी जगे अगर आपने DC supply को use किया है तो blackout होने पर भी आपके indication lamp बराबर काम करते रहेंगे आपको यह easily आप identify कर पाएंगे कि कौन सा breaker trip है कौन सा breaker healthy condition में है कौन सा feeder trip हुआ है so that आप जाके उसे ready कर सके तो इससे आपका काम बहुत आसान हो जाएगा अगर indication lamp आपके working condition में रहते है तो दोस्तो यह कुछ reasons थे कि substation में या किसी भी industries में mainly हमें यह कहना चीए कि किसी भी electrical system में हम लोग DC system का use क्यों करते हैं DC supply का use हम लोग क्यों करते हैं तो दोस्तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को subscribe कीजिएगा मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक interesting topic के साथ तब तक अपना ध्यान रखिए